आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए जी, यहाँ क्वेश्चन दिया गया है which of the nets given below will generate a cone. ठीक है, इनमें से चारों ऑप्शंस में से कौन सी नेट है जो एक कोन को जनरेट करती है। सबसे पहले तो ये समझिए कि कोन जो शेप है इसमें ये एक सर्कल है, ठीक है, और ये एजेस होंगी इसकी, आप एज बोल सकते हो इसको, ठीक है, और एक पॉइंट से इसको ज्वाइन किया जाता है और ये थ्री डायमेंशनल फिगर है इस तरीके से। ये वर्टेक्स हो गया इसका, ये हाइट है, okay, that is the radius of circle, और एक स्लैंट हाइट है, ये स्लैंट हाइट है, ये हाइट है और ये रेडियस है, ठीक है। जैसा कि कहा जा रहा है which of the nets given below will generate a cone, तो कोन किससे जनरेट होगी, इन चारों नेट्स को आप ध्यान से देखिए। If centre is made vertex, यहां मैं लिखने जा रहा हूं इफ सेंटर, जो सेंटर है अगर मैं इसको क्या बना दूं, is made, made vertex, ठीक है, सेंटर को हम वर्टेक्स बना दें of a cone, of a cone and two edges, and two edges, जो दो एजेस हैं, are brought adjacently, are brought adjacently या are brought adjacent to each other, ऐसे लिख दीजिए, adjacent to each other, each other, then, then figure, then figure will form, जो फिगर है वो क्या बनाता है, फिगर जो है वो एक कोन को फॉर्म करेगा, will form a cone. देखिए यहां मैं एक सर्कल लेने जा रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, एक सर्कल के सेंटर को मैं वर्टेक्स बना दूंगा, ये सर्कल है, ठीक है, इसका जो सेंटर है, सेंटर यहां लाई कर रहा है, ये इसका सेंटर है, इसके सेंटर को मैं क्या बनाऊंगा, वर्टेक्स, और जो एजेस की बात हो रही है उनको कुछ इस तरीके से मैं ले लूंगा, ध्यान से देखिएगा, ये और ये दोनों, इसको मैं इरेज कर देता हूं, ये इस तरीके से इरेज हो जाएगा, ठीक है? और अब आप जो शेप देख रहे हो, ये, इस शेप को हम बोल सकते हैं कि ये नेट है, ठीक है, जो कोन को जनरेट करती है। क्योंकि यहाँ पे मैंने लिखा है सेंटर को हमने वर्टेक्स बना दिया कोन का, ये सेंटर को वर्टेक्स बना दिया, और दो edges are brought adjacent to each other, ठीक है, ये दोनों adjacent to each other, then figure will form a cone. तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा हमारा? Option one. So I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।